लालबाग राजा सार्वजनिक गणेश उत्सव मंडल की खबर को कवर करने वाले पत्रकारों को धक्का मुक्की करने और धमकाने का पुलिस का वीडियो वायरल हो गया है। पुलिस के इस अहंकार का हर स्तर पर विरोध हो रहा है। विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने संबंधित पुलिस अधिकारियों के खिलाफ तत्काल कार्रवाई की मांग की है।
देवेंद्र फडणवीस ने पुलिस बकाया का वीडियो देखने के बाद घटना की कड़ी निंदा की है। पत्रकार अपना काम कर रहे हैं। इसके अलावा लालबाग जाने वाले पत्रकारों के पास आधिकारिक पास थी। वे सभी नियमों के अनुसार काम कर रहे थे। इसके बावजूद उनके साथ मारपीट की गई।
नाही, ही अतिशय निषेधार्ह अशा प्रकारची गोष्ट आहे. शेवटी पत्रकार आपलं काम करत असतात, त्यांचं काम आहे त्या ठिकाणी जाऊन कव्हर करणं आणि मला जी माहिती आहे त्याप्रमाणे त्यांनी पासेस घेतले होते आणि अ, सगळ्या नियमांचं पालन करून अ, पत्रकार त्या ठिकाणी होते. अशा परिस्थितीमध्ये त्यांना मारहाण करणं आणि जो व्हिडिओ पाहायला मिळतोय त्याच्यामध्ये हात काय पायी तोडू का काय अशा प्रकारचे डायलॉग्स त्या ठिकाणी ऐकायला मिळत आहेत. इतकी दंडुकेशाही ही काही योग्य नाहीये. त्यामुळे मला असं वाटतं की याची दखल ही सरकारने घेतली पाहिजे आणि अ, कारवाई तर केलीच पाहिजे, परंतु अशा प्रकारे जर अ, दंडुकेशाहीच्या भरोश्यावर आपण कायदा आणि सुव्यवस्थेच्या गप्पा मारत असू तर ते काही योग्य नाहीये. परत इथे असे काही लोक फार जमलेले आहेत असंही कुठे व्हिडिओमध्ये दिसत नाहीये की बाबा अ, काही कायदा भंग झालाय, खूप लोक जमलेले आहेत, अशी परिस्थिती नाही आहे. त्यामुळे मला असं वाटतं की अतिशय चुकीचं हे वर्तन आहे आणि याच्या संदर्भात कारवाई झालीच पाहिजे.
यह निंदनीय है कि उन्हें पीटा गया है। मैंने वो वीडियो खुद देखा था, इसमें डायलॉग क्या थे, चलो रंग तोड़ते हैं, नजर आ रहा है, जबकि कुछ पुलिस अफसर मारे जा रहे हैं। यह व्यवहार बहुत ही गलत है। दरअसल वहाँ कोई भी भीड़ नहीं थी, इतना कि बदमाशी उचित नहीं है। फडणवीस ने कहा कि इस तानाशाही के बल पर कोई कानून व्यवस्था की बात कर रहा है तो यह ठीक नहीं है। उन्होंने यह मांग की है कि संबंधित पुलिस अधिकारी से पूछताछ की जाए, लेकिन पहले उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए।
मला असं वाटतं की अ, गेल्या दोन वर्षामध्ये या सरकारमध्ये मी हे बघतो आहे की माध्यमांवर एक प्रकारचा दबाव तयार करण्याचा प्रयत्न या सरकारमध्ये होतोय. कधी गुन्हे दाखल करून टाकायचे, कोणाला अरेस्ट करून टाकायचं, कोणावर अजून वेगवेगळ्या प्रकारच्या कारवाया करायच्या. एक प्रकारे लोकशाहीचा गळा दाबण्याचं काम या सरकारच्या माध्यमातून होत आहे आणि माध्यमांवर प्रचंड मोठं प्रेशर हे बिल्टअप करण्याचा प्रयत्न हे सरकार करत आहे असं माझं मत आहे. ये जो लाल बाग की घटना है ये बिल्कुल अ, मैं इसकी निंदा करता हूं. जिस प्रकार की घटना वहां पर हुई है, मीडिया अपना काम वहां पर कर रहा था, कोई बहुत भीड़ भी नहीं थी. जो मीडिया कर्मी वहां थे उनके पास पासेस थे. ऐसे समय उनको पीटना, उनके ऊपर हमला करना और हाथ नहीं आपको पैर से भी मारेंगे इस प्रकार का वक्तव्य करना, ये सारी चीजें बहुत ही गलत है.
एक प्रकार से डंडे के भरोसे अगर सरकार मीडिया को डराना चाहती है तो ये ठीक भी नहीं है। और प्राय हमने पिछले डेढ़ दो साल में इस सरकार में देखा है कि लगातार मीडिया के ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जाता है, कभी गलत एफआईआर दाखिल किए जाते हैं, किसी को अरेस्ट किया जाता है। एक प्रकार से मीडिया को प्रेशर में रखने का काम ये सरकार कर रही है। आज की घटना तो बिल्कुल गलत है। हमारी मांग है कि जो पुलिसकर्मी है उनके ऊपर कार्रवाई की जानी चाहिए और उसके बाद उसकी जांच की जानी चाहिए।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.